नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel technical sonu tech. दोस्तों आज मैं जगुआर डाइवर्टर का अनबॉक्सिंग करूंगा और दोस्तों साथ ही मैं आज आपको बताऊंगा कि कौन सा डाइवर्टर आपको लगाना चाहिए। अगर आप Bathroom में अपने डाइवर्टर लगवाना चाहते हैं तो किस कंपनी का डाइवर्टर आपके लिए सही रहेगा। डाइवर्टर को खरीदते टाइम आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, तो ये सब कंप्लीट जानकारी दूंगा मैं आज के इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए और वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिए शुरू से लास्ट तक। और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की टेक्निकल जानकारी पाने के लिए, इलेक्ट्रिकल का और प्लम्बिंग का। प्लम्बिंग की जानकारी दोस्तों आपको मेरे official channel technical sonu tech वाले पे मिलेगा और इलेक्ट्रिकल की जानकारी दोस्तों मेरे नए चैनल सोनू ऑटोमेशन टेक्नोलॉजी वाले पे मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप लोग मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो कीजिए, दोनों का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो पेज पे पहुंच जाएंगे, वहां पे आपका जो भी सवाल रहेगा आप क्वेश्चन टाइप करना, उसका रिप्लाई करूंगा मैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जगुआर का यहाँ पे तीन बॉक्स दिखाई दे रहा है। जो सबसे ऊपर वाला बॉक्स है दोस्तों ये देखिए, इसमें स्पाउट है। ये स्पाउट जो है दोस्तों ये जगुआर एस्को मॉडल का है। तो चलिए इसको मैं खोल दिया। ये देखिए अभी यहाँ पे डबल स्पाउट है क्योंकि मुझे दो ज़रूरत था तो इसलिए मैं दो मंगवाया हूँ। ये यहाँ पे देखिए ये सीपी फ्लांज है इसका। उसके बाद ये देखिए ये स्पाउट है, ये देखिए ये स्पाउट है जो कि काफ़ी अच्छा है। और जो ये स्पाउट है दोस्तों ये सात सौ रुपये में मिला है मुझे डिस्काउंट करने के बाद। ये देखिए इसमें बंद करने वाला नहीं होता है, जैसे टैप में होता है स्पेंडल होता है बंद करने वाला, तो वो ये चीज़ नहीं है। इसमें जो पानी गिरेगा उसको बंद करने के लिए डाइवर्टर से ही हम डायरेक्ट बंद करेंगे। और यहाँ पे देखिए ये इसका जाली वगैरह है सब कुछ, तो काफ़ी अच्छा है। ये जगुआर का है और प्राइस मैं दिखा रहा हूँ आपको इसका। अब इसको मैं रख देता हूँ क्योंकि ये टाइल्स के बाद लगेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों अगर इस, इसका मैं बात करूँ प्राइस की तो यहाँ पे आठ सौ रुपये लिखा हुआ है, लेकिन डिस्काउंट करने के बाद ये मुझे सात सौ रुपये का मिला हुआ है। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे एक बॉक्स ये दिखाई दे रहा है, इसके अंदर दोस्तों इसका कवर प्लेट है, यानी कि डाइवर्टर का आउटर प्लेट है। ये देखिए खोल दिया, यहाँ पे इस तरह से पैकिंग होता है। ये देखिए यहाँ पे ये जो है डाइवर्टर का कवर प्लेट है। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो है यहाँ नीचे वाले में डाइवर्टर का हैंडल आएगा, यानी कि थर्मोस्टेटिक जिसमें हैंडल लगेगा। और यहाँ पे ऊपर दोस्तों शावर को ऑन ऑफ करने के लिए और स्पाउट को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे ये हैंडल आएगा। तो ये कवर प्लेट हो गया इसका। यहाँ पे ब्लैक कलर का ये रबर वाशर होता है ताकि जो है ये टाइल्स इस तरह से चिपक जाता है, ठीक है। तो उसके बाद ये अंदर से कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। ये हो गया कवर प्लेट इसका। अभी मैं हैंडल दिखा रहा हूँ इसका। और दोस्तों ये जो कवर प्लेट का जो प्राइस है यहाँ पे देखिए उन्नीस सौ पचास रुपये लिखा हुआ है, लेकिन ये इस पे भी डिस्काउंट हुआ है। तो ये जो है दोस्तों मुझे सोलह सौ रुपये का मिला है।
ये देखिए, ये इसका हैंडल है दोस्तों, यहाँ पे देखिए इस तरह से लगेगा डाइवर्टर में। मैं डाइवर्टर भी अभी दिखा रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छा है ये। उसके बाद इस बॉक्स में यहाँ पे देखिए और कुछ नहीं है। यहाँ पे दो L की दिया हुआ है दोस्तों, ये देखिए एक चार नंबर का है और एक जो है ये पाँच एम एम का है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस बॉक्स में दोस्तों डाइवर्टर है, ये देखिए ये डाइवर्टर है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों ये देखिए इंस्ट्रक्शन मैनुअल है और उसके बाद इसमें बताया हुआ है कि इसके अंदर कौन कौन सा पार्ट होता है। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से डाइवर्टर में दिया हुआ है, तो अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए ये है दोस्तों जगुआर का डाइवर्टर। ये जो है दोस्तों इस तरह से इंस्टॉल होता है, ये वाला सिरा ऊपर जाता है और ये नीचे जाता है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे लेफ्ट साइड में हॉट वाटर आता है, यहाँ पे देखिए एच लिखा हुआ है। राइट साइड में कोल्ड वाटर आएगा, यहाँ पे सी लिखा हुआ है। ऊपर शावर आएगा तो यहाँ पे एस एच आर लिखा हुआ है, देख सकते हैं ये देखिए। और नीचे स्पाउट आएगा तो यहाँ पे देखिए एस पी टी लिखा हुआ है, यानी कि स्पाउट। और इसको इंस्टॉल करने के लिए टाइल्स से कितना मैक्सिमम बाहर रखना है और कितना मिनिमम रखना है, सब कुछ यहाँ पे देखिए लेबल दिया हुआ है। ब्लैक कलर का ये स्ट्रिप दिखाई दे रहा है। तो अभी चलिए इसको खोल के मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि हैंडल वगैरह सब कुछ इसमें कैसे इंस्टॉल होता है, कैसे ये काम करता है। स्क्रू खोल दिया, देखिए अब ये कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। और ये जो डाइवर्टर है दोस्तों ये हाई फ्लो वाला है। तो अभी यहाँ पे दोस्तों इसमें जो क्रोम वाला जो इसका सरफेस होता है वो चीज़ नहीं है, वो बाद में आएगा, अभी है नहीं यहाँ पे। तो इसमें हैंडल इस तरह से लग जाता है ये वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्क्रू से टाइट होगा। राइट साइड में इस तरह से करेंगे तो कोल्ड वाटर आएगा, इधर लेफ्ट साइड में करेंगे तो हॉट वाटर आएगा। इस तरह से उठाना पड़ता है, ये देखिए मैं उठाया हूँ। और जो कवर प्लेट है दोस्तों वो इसमें इस तरह से लग जाएगा। दोस्तों ये जो डाइवर्टर है ये जगुआर का हाई फ्लो वाला डाइवर्टर है। और अगर आप लो फ्लो वाला लेते हैं तो उसमें प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, और ये हाई फ्लो वाला है तो इसमें काफ़ी अच्छा प्रेशर आएगा। अगर आपका टैंक का हाइट कम है तो भी ये काम करेगा, बहुत सही तरीके से काम करेगा, क्योंकि ये हाई फ्लो वाला डाइवर्टर है। और इसमें देखिए यहाँ पे ये क्रोम वाला जो इसका सरफेस जो कवर है वो यहाँ पे नहीं है, तो वो बाद में आएगा। और दोस्तों इसका जो प्राइस है यहाँ पे देखिए बॉक्स के ऊपर यहाँ पे थर्टी फोर हंड्रेड लिखा हुआ है, यानी कि चौंतीस सौ रुपये लिखा हुआ है। लेकिन ये जो है डिस्काउंट करने के बाद दोस्तों ये मुझे अट्ठाईस सौ पचास रुपये का मिला है। और ये जो रेट है दोस्तों ये कम ज़्यादा हो सकता है, आपके सिटी के ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों अगर आप लोग डाइवर्टर खरीदना चाहते हैं तो आप कभी भी खरीदे दोस्तों तो ब्रांडेड कंपनी का ही खरीदें, लोकल डाइवर्टर नहीं लेना चाहिए। देखिए ब्रांडेड में जगुआर हो गया, हिंदवेयर हो गया, ये सब ब्रांडेड कंपनी होती हैं। ये सब जो डाइवर्टर होता है दोस्तों इसमें प्रेशर बहुत ही कम डिक्रीज होता है, ठीक है। इसमें पानी जो है काफ़ी अच्छा आता है। तो आप कभी भी खरीदे तो ब्रांडेड वाला ही खरीदे। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसका इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की टेक्निकल जानकारी पाने के लिए, इलेक्ट्रिकल का और प्लम्बिंग का। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप लोग मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। दोनों का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो पेज पे पहुंच जाएंगे, वहां पे आपका जो भी सवाल रहेगा क्वेश्चन टाइप करना, उसका रिप्लाई करूंगा मैं। तो दोस्तों इसी के साथ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगा किसी अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ।